Okay welcome back to the video. So जैसे ही आप अभी नेक्स्ट गेम में कभी भी लॉगिन करोगे तो आपको एक मैसेज दिखेगा जहाँ पर इन लोगों ने बताया कि नेक्स्ट वाले मंथ में क्या साइड इवेंट होने वाली है। एंड जिन लोगों को अभी नहीं पता तो आई मीन लिटरली इस पॉइंट पर सबको पता ही है कि नेक्स्ट मंथ में दो टाइप के चैम्पियंस आने वाले हैं, इमोर्टल हल्क और इमोर्टल एबोमिनेशन। सो उसी के रिलेटेड आगे पीछे साइड क्वेस्ट हमको देखने को मिलेगी। एंड इस बार के साइड क्वेस्ट में एक गामा गॉन्टलेट करके एक चीज़ है, एंड then आपको कलेक्ट करना है गामा रेडिएशंस एंड वो आपको रिवॉर्ड्स देंगे। एंड यहाँ पर मैंने पहले से पढ़ के रखा कि रिवॉर्ड्स किस टाइप के होंगे। एक स्पेशल स्टोर भी हमको देखने को मिलेगा, प्लस अगर आप स्टोर पे कितना स्पेंड करते हो तो उसके ऊपर भी एक माइलस्टोन रिवॉर्ड्स है। एंड then जो फाइनल इवेंट क्वेस्ट एक्सप्लोर करते हो हंड्रेड परसेंट तो वहाँ पर भी आपको गामा रेडिएशंस मिलेंगे, plus solo objectives, seven day special calendar, so वहाँ भी मिलेंगे। प्लस अरीना से भी वन फिफ्टी टू के इन लोगों ने कंफर्म किया है। सो एक्चुअली करना क्या है इस क्वेस्ट में, तो एवरी डे आपको एक गामा गॉन्टलेट मिलेगा एंड ये आपको सिर्फ लॉगिन कैलेंडर से ही मिलेगा, आपको पूरे गेम में से कहीं और भी जगह से नहीं मिलेगा। एंड ये गामा गॉन्टलेट आपको अलाउ करता है शेडो बेस रेड्स जो इवेंट है, जो क्वेस्ट है साइड क्वेस्ट में, वो उसको एंटर करने में लिए आपको मदद करेगा। एंड इस बात का ध्यान रखना कि एक गामा गॉन्टलेट एक ही बार एंटर करने के लिए मदद करेगा। एंड अगर एक बार आपने एंटर कर लिया तो आपके पास सिर्फ थर्टी मिनट्स है उसको क्लियर करने के लिए। एंड यहाँ पर इन लोगों ने बताया कि जितना हो सके उतना क्लियर करो। अगर आप हंड्रेड परसेंट मतलब एक्सप्लोर नहीं कर पाते उस क्वेस्ट को, आई मीन टोटली एक पाथ ही रहेगा। एंड एक पाथ पे यहाँ पर इन लोगों ने लिखा है कितने बॉस है, आई मीन टेन टेन फाइट्स है, नौ नॉर्मल चैम्पियंस है एंड then एक बॉस है। और नॉर्मल नॉर्मल का भी मेरा मतलब है कि दो से तीन नोड होंगे एंड then एक फाइनल बॉस होगा। मतलब जितना हो सके उतना ही आपको पुश करना है, क्योंकि जो गामा रेडिएशन जो आपको मिलने वाले हैं वो जैसे ही आप कोई भी फाइट ख़त्म करते हो तो फाइट ख़त्म होने के साथ जो गोल्ड मिलता है एंड then gold के साथ ही आपको गामा रेडिएशन मिल जाएगा। सो बेसिकली देख, आपको जस्ट फाइट करनी, जितना हो सके उतना पुश करना है एंड then आपको आपको अपने गामा रेडिएशन कलेक्ट करके रखने हैं। एंड दूसरी चीज़ आप यहाँ पर ये भी कर सकते हैं जी कि जो गामा गॉन्टलेट है वो आप सारे के सारे कलेक्ट करके रखो। I guess suppose एक या दो वीक के कलेक्ट करके रखो एंड जिस दिन आपको आप फ्री हो, कोई भी अलायंस क्वेस्ट या वॉर ना कर रहे हो, तब जाके आप साइड इवेंट खेलो, तो वैसा भी कर सकते हो आप। क्योंकि यहाँ पर इन लोगों ने एंट्री पर कोई भी लिमिट नहीं रखी है, जितनी भी बार चाहो आप एंट्री कर सकते हो। बट मेक श्योर कि अगर आप एंट्री कर रहे हो तो सिर्फ आपके पास थर्टी मिनट्स है उसको कंप्लीट करने के लिए। एंड प्लस यहाँ पर इन लोगों ने थोड़ा बहुत डिफरेंट किया है इस इधर, यहाँ पर इन लोगों ने लिखा है seven different theme raids. So basically यहाँ पर कैसा रहेगा कि आपको डिफरेंट डिफरेंट क्लास के साइड क्वेस्ट देखने को मिलेंगे। सो, मान लो मंडे को आई गेस स्किल क्लास का जो थीम रहेगा तो मतलब सारे के सारे जो बॉसेस या फिर नोड्स होंगे जो अपोनेंट्स होंगे वो स्किल रिले स्किल क्लास के रहेंगे। देन सपोज मान लो कि ट्यूसडे को हो गया ट्यूसडे को म्यूटेंट वाले चैम्पियंस हो जाएंगे वेनसडे को टेक वाले चैम्पियंस हो जाएंगे। तो ये बहुत ही एक अच्छी चीज़ है मतलब जिसका रोस्टर ठीक से डेवलप्ड नहीं हुआ है जिसके पास सारे के सारे चैम्पियंस नहीं है। मतलब ऑब्वियसली ऐसा तो पॉसिबल है नहीं कि सब के सब लोगों के पास अच्छे चैम्पियंस हो। अगर होते भी है फिर भी सारे के सारे चैम्पियंस हाई टीयर लेवल के नहीं होते। आई I mean mean, सभी के पास सिक्स स्टार चैम्पियंस तो है नहीं। सो, ये बहुत ही अच्छी चीज़ की है उन लोगों ने कि एटलीस्ट रोस्टर के हिसाब से कोई अपना सिलेक्ट करके जा सके एंटर में गेम के अंदर एंटर कर सके। सो, ये एक अच्छी चीज़ है। एंड मेक श्योर करना कि अगर आपका रोस्टर अच्छी तरह से डेवलप ना हो तो जो भी रोस्टर आपका सबसे अच्छा है सपोज मान लो कि आपका स्किल चैम्पियंस सारे के सारे सेटअप है तो आप साइंस वाले पाथ पर जाओ साइंस वाले दिन पर जाओ। तो कोई ना कोई तो वीडियो डालेगा ही कि कौन सी ओवरऑल इजी रहेगी। एंड यहाँ पर इन लोगों ने सात डिफरेंट थीम्स रखे तो टोटल हमारे छः क्लासेस है। और जो संडे या फिर कोई भी एक स्पेयर डे होगा वहाँ पर सारे के सारे क्लासेस मिक्स रहेंगे रैंडमली रहेगा। तो वहाँ पर भी आपको बहुत ही अच्छा रहेगा। सो, यहाँ से आप सभी लोगों को गामा रेडिएशंस मिल जाएंगे। एंड यहाँ पर इन लोगों ने लिखा है कि अपोनेंट्स रैंडम हो गए। एंड डिफ़िकल्टीज में हीरोइक है मास्टर्स है एपिक है एंड लेजेंडरी है। तो अगर आपको गामा रेडिएशंस मिल जाते हैं तो आप करोगे क्या उसका? सो, यहाँ पर फिक्सिट्स फाइन गुड्स है। तो यहाँ पर एक स्पेशल स्टोर है जो पिछले महीने का था। मतलब अक्टूबर महीने का इसी महीने का सोल बूस्ट करके स्टोर था। तो सेम वैसा ही यहाँ पर गामा रेडिएशन का स्टोर है तो वहाँ पर आप अपने गामा रेडिएशंस को देकर सामने रिवॉर्ड्स खरीद सकते हो। तो यहाँ पर कैवेलियर लेवल में देखो तो फाइव स्टार शार्ट्स कितने फिफ्टीन थाउजेंड है six star shards two thousand है। एंड देन सिग्नेचर स्टोन भी फाइव स्टार फाइव स्टार के सिक्सटी है। And then tier two alpha भी अच्छा खासा अमाउंट है फिफ्टी फोर थाउजेंड है। अनकलेक्टेड के भी अच्छे खासे रिवॉर्ड्स है फाइव स्टार शार्ट्स में टेन थाउजेंड है। सिक्स स्टार हीरो शार्ट्स भी थाउजेंड है। And then five star signature stone crystal है, ये क्रिस्टल्स है मतलब रैंडमली रहेंगे। एंड जो कैवलियर वाला है वो आई गेस जेनेरिक है जो आप किसी पर भी यूज़ कर सकते हो। एंड देन कॉन्करर में एक लेजेंडरी क्रिस्टल है वो शायद आपको ले लेना चाहिए, क्या पता आपको फाइव स्टार मिल जाए। एंड देन ये अगर आप सारे के सारे यूज़ करते हो आई I mean mean, जितना भी आप स्पेंड करते हो गामा रेडिएशन तो उसके ऊपर आपको एक और थोड़ा बहुत एडवांटेज मिलेगा कि एक गामा ग्लोर स्पेंट इवेंट है जहाँ पर अगर आप सपोज मान लो कि ट्वेंटी थाउजेंड पॉइंट्स अपने यूज़ किए मतलब ट्वेंटी थाउज़ेंड जितना गामा रेडिएशन आपने यूज़ किया तो उसके ऊपर एक अल्टीमेट क्रिस्टल मिलेगा। एंड then जैसे आगे यूज़ करते गए करते गए एंड फाइव हंड्रेड के पॉइंट्स तक पहुँच गए तो आप आपको tier four class catalyst selector मिलेगा एक। एंड then जैसे आगे आगे जाते हैं देन फाइनल जो हमारा मतलब मेन रिवॉर्ड है वो सिक्स स्टार है। Six star hero crystal shards जो कि टू थाउज़ेंड है। एंड उसके ऊपर जो वन मिलियन पॉइंट्स है मतलब वन मिलियन अगर आप गामा रेडिएशन स्पेंड करते हो तो आपको एक फाइव स्टार फीचर्ड क्रिस्टल मिलता है और फ्री है। यहाँ पर आपको कुछ करना नहीं है, सिर्फ गामा रेडिएशन स्पेंड करनी है। तो I guess मतलब जो भी लोग कैवेलियर डिफ़िकल्टी खेलते हैं रेगुलरली बेस पर तो उन लोगों के लिए ज़्यादा कुछ डिफ़िकल्ट होना नहीं चाहिए। I guess अगर जो अनकलेक्टेड है वो लोग ट्राई करो 700 के या फिर 850 के तक पहुंचने की। एंड then solo objectives कौन सी डेट को आएंगी? चार NOVEMBER को आएंगी, कब तक रहेंगी? दो दिसंबर तक। एंड चार NOVEMBER को भी रात को साढ़े दस बजे आएंगी। एंड then event quest अगर कोई भी आप जो हर इवेंट हर महीने आती है तो वो अगर आप हंड्रेड परसेंट करते हैं तो वहाँ पर से भी आपको गामा रेडिएशंस मिलेंगे। एंड then shadow base अगर आप हंड्रेड परसेंट करते हो तो ओवरऑल एट हंड्रेड एंड फिफ्टी के मिलेंगे। तो होपफुली अगर आप कर पाते हो तो अच्छी बात है, नहीं कर पाते तो कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। देन स्पेशल डे कैलेंडर में भी आपको हंड्रेड एंड ट्वेल्व के gamma radiations. And then arena में से भी अच्छा खासा इवेंट है, अरे आई मीन अरीना में से भी अच्छी खासी वैल्यू मिल जाती है आपको अगर अरीना कर रहे हो तो वो भी फ्री चीज़ है, क्योंकि अरीना से आपको यूनिट्स एंड वो भी मिलती है। एंड देन यहाँ पर एक और थोड़ी सी इन लोगों ने नई चीज़ दी है न्यूज़ में, जो कि है यहाँ पर न्यू मैकेनिक। ये लोग एक नया मैकेनिक यूज़ करने वाले हैं जो कि है रूट। एंड रूट एक, एक ऐसा टाइप का है कि आपकी जो चैम्पियन की मूवमेंट है वो लॉक हो जाएगी, बट आप पैरी कर पाओगे, आप डेक्सटेरिटी कर पाओगे, आप अपने स्पेशल अटैक्स यूज़ कर पाओगे, आप अपोनेंट के स्पेशल अटैक्स है वो भी इवेड कर पाओगे आराम से। बट दिक्कत क्या रहेगी कि आप अपनी ही जगह पर रहोगे, कहीं पर भी हिलोगे नहीं। नॉर्मली कैसा था कि अगर आप डैश बैक करते हो तो कितनी सारे स्पेस क्रिएट करता है आपके और अपोनेंट के बीच में। अगर आप फ्रंट डैश करते हो, मीडियम अटैक करते हो, तो क्या करता है कि अपोनेंट और आपके बीच की जो स्पेस है उन दोनों को कम करता है और जो अटैक है वो क्लियर ज्वाइन करवाता है, एंड देन एनिमेशन कंटिन्यू रहता है। तो ये वैसा नहीं है। तो मैं थोड़ा बहुत क्या कहता हूँ कि क्यूरियस हूँ कि एक्चुअली मैं कैसा दिखने वाला है, बट जब तक आता नहीं है गेम में तब तक मैं कुछ कह नहीं सकता। ओके, सो ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, इस पोस्ट में ज़्यादा कुछ इन लोगों ने दिया नहीं है। तो एक जल्दी से रिकैप कर लेते हैं। हर दिन आपको एक गामा गॉन्टलेट मिलेगा, वो गामा गॉन्टलेट लेके आप शेडो बेस रेड्स में जो कि साइड क्वेस्ट है वहाँ पर जा सकते हो। एक गामा गॉनलेट एक ही एंट्री प्रोवाइड करेगा। जितने भी आप गामा गॉनलेट लेके जाएंगे, स्टोर करके रखेंगे, उतनी सारी एंट्रीज आपको मिलेगी। एंड वो हर एंट्री में आपको थर्टी मिनट्स मिलेंगे। अगर सारे के सारे बॉसेस किल नहीं होते तो कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, जितना हो सके उतना पुश करो। एंड हो सके तो रिसोर्सेज कम यूज़ करो। Who knows कि मतलब आपको शायद अगर कैवलियर इवेंट क्वेस्ट खेलते हो तो वहाँ पर आप अपने मेन रिसोर्सेज यूज़ करो, यहाँ पर रिसोर्स ना यूज़ करो तो भी चलेगा। एंड then वो गामा रेडिएशन आपको लेके जाने हैं जो फिक्सिड वाले स्टोर में, तो वहाँ पर आपको स्पेंड करने हैं अपने गामा रेडिएशंस और जितना हो सके उतना स्पेंड करना है। एंड then वो स्पेंड करेंगे उस पर भी आपको माइलस्टोन रिवॉर्ड्स मिलेंगे, ये जो आप दिख रहे हो वो। सो एंड इसका भी डिटेल में जाएंगे जब एक्चुअल में इवेंट लाइव होगी, तो वहाँ पर आपको बहुत सारा लिटरली समझ में आएगा, क्योंकि बताने से इतना समझ में नहीं आ जाता जितना देखने से ही समझ में आ जाता है। सो या इतना सा है वीडियो। एंड अगर आपको इस पोस्ट का लिंक चाहिए तो मैं ऑब्वियसली डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, क्योंकि गेम के अंदर जो मैसेज है वहाँ से कोई भी फोरम पोस्ट के लिए लिंक नहीं है। प्लस गेम के अंदर जो एक्सप्लेनेशन है वहाँ पर कोई भी टाइप के रिवॉर्ड्स नहीं दिए इन लोगों ने। सो मैं ये लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाके देखियो अगर आपको डिटेल में देखना है तो। तो यह इतना सा है वीडियो, एंड अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कर देना, एंड अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।